तो इंडिया उतरेगा अभी भाई सीरीज़ जीतने चौथे टेस्ट में, बच कुछ खिलाड़ी यहाँ से इंग्लैंड की टीम से बाहर है और कुछ खिलाड़ी यहाँ से इंडियन टीम से बाहर है। जैसे कि जसप्रीत बुमराह इस मैच में नहीं खेलने वाले, तो उनकी जगह पर कौन है, कौन डेब्यू करेगा इस मैच में, तो सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं, क्या टीम बना सकते हो, सब कुछ। तो वीडियो को आखिर तक ध्यान से देखना, तभी सारी चीज़ें आपको पता चलेंगी। अगर बीच में से कहीं से स्किप कर दिया तो फिर ये नहीं पता चलेगा कि इस ग्राउंड पर रन कौन बनाता है, रोहित शर्मा का रिकॉर्ड कैसा है इस ग्राउंड पर, जडेजा का कैसा है और अश्विन का कैसा है, क्योंकि वो भी अपने आप में एक सरप्राइज़ है आज तो, कि अश्विन कैसा करता है, जडेजा कैसा करता है और रोहित शर्मा कैसा करता है। ठीक है, तो देखोगे तो आपको पता चलेगा। बाकी वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है फटाफट से वो भी कर लो, और हाँ Telegram Channel भी ज्वाइन करना जिसका लिंक है डिस्क्रिप्शन में। ठीक है, फटाफट से कर लो, काफ़ी सारी अपडेट्स है जो कि वहाँ पर आती है। बाकी चलते हैं ज़रा अपनी अब मैच के ऊपर, क्या रहती है प्रेडिक्शन। फोर्टी हमारे भाई ने टी ट्वेंटी लिख दिया हमारे एडिटर साहब ने, टेस्ट है, ठीक है, समझ गए ना तुम, चौथा टेस्ट है, साढ़े नौ बजे रहेगी इस मैच की हेडलाइन। एंड बाकी अगर इस ग्राउंड की बात करूँ, देखो भाई रांची में मुकाबला है, ज़्यादा टेस्ट मैच यहाँ पर नहीं हुए हैं आज तक, दो ही हुए हैं, जिसमें एक 2019 में हुआ था, एक 2017 में हुआ था, एक बैटिंग फर्स्ट ने जीता था, एक मैच यहाँ पर ड्रॉ रहा था। और एक सरप्राइजिंग चीज़ और बताता हूँ आपको मैं, एवरेज स्कोर वैसे यहाँ का 474 है, मतलब पहली पारी अच्छी जाती है, रन्स वगैरह काफ़ी अच्छे बनते हैं पहली पारी जो भी टीम खेलती है। अब अभी तक ना इस दोनों टेस्ट में चौथी पारी आई नहीं थी। एक बार ऐसा हुआ कि टेस्ट मैच ड्रॉ हो गया क्योंकि इंडिया ने इतने रन बना दिए, ऑस्ट्रेलिया ने भी बनाए, फिर उसके बाद में ऑस्ट्रेलिया ने दूसरी पारी भी खेली, बट ऐसा हुआ कि भाई चौथी पारी तक बात ही नहीं आई, पाँच दिन ख़त्म हो गए, मैच हो गया ड्रॉ। और दूसरी तरफ इनका मैच हुआ था, एक और टीम थी, मे बी साउथ, हाँ या साउथ अफ्रीका थी, साउथ अफ्रीका को उन्होंने फॉलो ऑन देकर दो बार आउट कर दिया और हुआ ऐसा कि भाई चौथी पारी वहाँ भी नहीं आई। ठीक है, तो यहाँ पर ऐसा ही हुआ है अब तक। आ, बाकी विकेट्स कहीं ना कहीं ऐसा है कि पेसर्स को भी मिले, बट स्पिनर्स ऑब्वियसली अच्छा करते हैं। पहली इनिंग में आ, छः विकेट पेसर के हैं, ग्यारह विकेट स्पिनर के हैं। दूसरी इनिंग में दस विकेट पेस, आठ विकेट स्पिन। तीसरी इनिंग में छः विकेट पेस और नौ विकेट आपको स्पिन के देखने को मिलते हैं। सीधा आते हैं इंडिया की तरफ से जो प्लेइंग इलेवन भाई यहाँ आपको देखने को मिल जाएगी, तो उसमें क्या है, रोहित शर्मा और उसके बाद में जायसवाल करेंगे ओपन। अब जायसवाल ना आजकल देखो कैसा चल रहा है जायसवाल का, या तो जायसवाल भाई बहुत कुछ कर जाएंगे, ठीक है, या जायसवाल कुछ भी नहीं करेगा। तो अगर जायसवाल ले रहे हो टीम में तो I think या तो रिस्क आप पूरा लो उसको सीधा कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने का, या फिर ऐसा करो कि सीधा आप ड्रॉप कर दो। ठीक है, अब ड्रॉप करने वाला सवाल बनता नहीं है क्योंकि भाई पिछली पारी में वो डबल सेंचुरी मार के, तो इसमें कैप्टन वाइस कैप्टन करने के लिए एक बढ़िया ऑप्शन बनने वाला है। स्पेशली I think अगर इंडिया बैट फर्स्ट करे तो जायसवाल वापस से बढ़िया मारेगा, क्योंकि यहाँ पहली पारी में जो रन्स है ना दोनों टेस्ट में, जो दो टेस्ट मैच यहाँ पर हुए वो अच्छे खासे बने।
एंड इवन रोहित शर्मा की यहाँ पर डबल सेंचुरी है, ठीक है, तो एक आप रिस्क रोहित शर्मा के ऊपर भी ले सकते हो। बाकी रोहित ने भाई पिछली बारी में तो 131 बनाए थे, दूसरी बारी इन्होंने 19 बनाए। शुभमन गिल का भी अभी के लिए ठीक चल रहा है वैसे तो, 91 उन्होंने पिछले मैच में बनाए थे, ठीक है, उससे अलावा 104 उससे पहले थे, बाकी 34 और 0 भी उन्हीं टेस्ट मैच के इनिंग में आए थे। बाकी पाटीदार भैया पिछले मैच तो हो गए फ्लॉप। बाकी आज के लिए ऐसा है कि टीम में लेना थोड़ा मुश्किल है। सरफराज खान ने बढ़िया खेला था 62 68, डेफिनेटली एक बेटर सेक्शन में आपके पास में ऑप्शन आता है। ध्रुव जुरेल भी ठीक है, बट अभी टीम का मेरे को समझ में आया नहीं, क्योंकि कुलदीप यादव, जडेजा सबको ये ऊपर भेजे, ध्रुव जुरेल को भेजते हैं नीचे, तो ठीक है। वैसे अभी के लिए विकेट कीपर में आपके पास में ज़्यादा अच्छे ऑप्शन है नहीं, बेयरस्टो है जो वैसे ही जीरो पर आउट हो रहा है, तो अगर जुरेल लेना हो तो ले लेना, अदरवाइज आई थिंक बेयरस्टो ही ज़्यादा सेफ चॉइस बनेगा अभी भी। जडेजा ने पिछला मैच बहुत बढ़िया खेला, 112 रन 2 विकेट, और दूसरी पारी में निकाले भाई 5 विकेट। उससे पिछले वाले टेस्ट में भी बढ़िया रहा था परफॉर्मेंस, तो डेफिनेटली जडेजा यहाँ से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनने वाला है। एंड इवन सीवीसी बना सकते हो। लास्ट मैच तो आपको पता है, आपको ऑलरेडी बोला था कि भाई जडेजा के होम ग्राउंड में जडेजा एकदम बढ़िया वाला खेलता है, विकेट भी निकालता है, रन भी बनाता है। जिन्होंने अश्विन के ऊपर जडेजा को सीवीसी बनाया, तो भाई तुम ही हो जो वीडियो ध्यान से सुनते हो। आज के लिए भी देखो बता ही रहा हूँ, ठीक है, जडेजा इस ग्राउंड पर भी अच्छा खेलता है। अभी आपको मैं आगे स्कोर्स पे दिखाऊंगा उसके। बाकी कुलदीप यादव की तरफ से दो दो विकेट्स रहे थे। अश्विन ने पिछले मैच में सिर्फ एक एक विकेट ही निकाला था, हालांकि वही है थोड़ी बॉलिंग भी कमी रही थी ना। आकाशदीप इस मैच में डेब्यू कर सकता है, यही कुछ अभी के लिए न्यूज़ निकल कर आती है। और बाकी इधर से मोहम्मद सिराज है, एक पारी में 4 विकेट थे, दूसरी में थे भाई 0। अब बाकी इस ग्राउंड पर पेसर्स को भाई विकेट मिलते हैं, तो आई थिंक मोहम्मद सिराज को हाथ से भी आप ज़रूर 2-3 विकेट एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो यह है इंडिया की तरफ से प्लेइंग 11। बाकी अगर बात करें अब इधर से तो ज़रूरी नहीं है ना कि डेथ में कौन डालेगा, शुरुआत में कौन डालेगा। बाकी शुरुआत ऑब्वियसली यहाँ से मोहम्मद सिराज आकाशदीप की तरफ से होगी, बाद में वो स्पिनर्स ही जो है लंबा लंबा स्पेल डाल कर जाएंगे। बाकी इंडिया की तरफ से बेंच में जसप्रीत बुमराह नहीं खेलने वाला है। अक्षर पटेल आई थिंक कुलदीप यादव भी जगह ले चुका है अक्षर पटेल की, श्रीकर भरत की जगह अभी जुरेल खा चुका है। उसके अलावा मुकेश कुमार एक ऑप्शन है टीम के पास में, अगर आकाशदीप डेब्यू नहीं करेगा तो फिर मुकेश कुमार खेलेगा, सुंदर और पदिकल भी नहीं है। इंग्लैंड की तरफ से देखा जाए तो भाई इंग्लैंड सही है, अपनी प्लेइंग 11 वो अनाउंस कर देते हैं पहले ही, और उन्होंने अपनी प्लेइंग 11 ऑब्वियसली अनाउंस कर दिए, जिसमें कि Zak Crawley, Ben Duckett, Pope, Root, Bairstow, Stokes, Foakes और उसके बाद में रेहान अहमद की जगह पर आपको सोहेब बशीर देखने को मिलेगा इस मैच में, और क्या बोलते हैं मार्क वुड की जगह पर आपको ओली रॉबिन्सन देखने को मिलेगा। ठीक है, ये दो चेंजेस इंग्लैंड की टीम ने किए हैं, बाकी इनकी पूरी टीम सेम है, जिसमें कि पिछले मैच में परफॉर्मेंस ऑब्वियसली पहली इनिंग में अच्छा था, दूसरी में तो बहुत ही ख़राब रहा था। क्रोले पूरा फ्लॉप हुआ 15 और 11। बाकी बेन डकेट था, एक पारी तो भाई 150 बना दिया, दूसरे में सिर्फ 4 बनाए थे, रन आउट हो गया था। ओली पॉप की तरफ से 39 और 3 का स्कोर देखने को मिला। बाकी ओली पॉप का स्कोर ना बोल सकते कि वही एक पारी हाईलाइट थी जो 196 बनाए थे, बाकी तो बहुत ज़्यादा कुछ खास पॉप ने किया नहीं है। Same goes for Ben Duckett. Ben Duckett की तरफ से डिसेंट स्कोर तो आ रहे हैं, वो 20, 25, 30, 40 ऐसे वाले स्कोर। एक 153 आया। क्रोले ने एक मैच तो बहुत बढ़िया खेला, बाकी दो मैचेस में कुछ नहीं किया। जो रूट तो ऑब्वियसली अभी के लिए ख़राब फॉर्म से चल रहा है, तो भाई अगर रिस्क लेना हो आई थिंक ड्रॉप करने का तो भी वो एक ऑप्शन बनता है कि रूट को ड्रॉप कर सकते हो। अगर इनकेस इंग्लैंड पहले बैटिंग करने आती है तो आई थिंक आपके पास में एक ऑप्शन रहेगा कि आप रूट को रख लेना फिर उस केस में। आ, बाकी बेयरस्टो का फॉर्म ख़राब चल रहा है, बेन स्टोक्स पे बहुत बढ़िया कुछ रन है नहीं। आ, बेन फोक्स तो I don't think wicket keeper में लेके भाई फ़ायदा है इसको। शोएब बशीर ने एक टेस्ट मैच खेला जिसमें तीन और एक विकेट था। टॉम हार्टले की तरफ से अब तक आ, पहला मैच बहुत बढ़िया था, स्पिनर एकदम बढ़िया निकाले। दूसरे मैच में भी अच्छे विकेट्स थे। तीसरे में हार्टले की तरफ से सिर्फ एक एक विकेट है था। ओली रॉबिन्सन आई थिंक सबसे ज़्यादा अगर किसी क्रिकेटर को हेट करते हैं ना दूसरी कंट्रीज़ के, इंग्लैंड के किसी प्लेयर को, तो ओली रॉबिन्सन का नाम उसमें आता है। पता नहीं फालतू के हेट मिलता है वैसे तो उसको, बट ठीक है, विकेट्स वगैरह ओली रॉबिन्सन के नाम देखो आ जाते हैं, दो तीन विकेट निकाल लेता है रॉबिन्सन। और बाकी यहाँ से जेम्स एंडरसन है, बहुत इफेक्टिव बॉलिंग एंडरसन की तरफ से रही नहीं थी आ, पिछले मैच में तो एक और ज़ीरो विकेट था, उससे पहले तीन और दो निकाले थे। तो ये है इंग्लैंड की तरफ से प्लेइंग इलेवन। और बाकी इनके बेंच में देखने की ज़रूरत है नहीं क्योंकि भाई ऑलरेडी अनाउंस कर चुके हैं, तो कोई भी चेंजेस आपको होते हुए दिखेंगे नहीं। बाकी फिर भी वुड, रेहान अहमद, लॉरेंस एटकिंसन और लीच है, सॉरी लीच नहीं है, वुड भी नहीं है, वुड को रेस्ट दिया गया। ये तीन ऑप्शन है इन केस अगर एट लास्ट मिनट कोई भी चेंज वगैरह होता है तो। अब इंग्लैंड ने तो इस ग्राउंड पर मैचेस खेले नहीं है, इंडिया ने खेले दो, एक ये जीत गए थे, एक इन्होंने ड्रॉ खेला था। अब उस मैच में स्कोर और देख लो, 15 मार्च 2017 को वो मैच हुआ था जिसमें इंडिया ने भाई 603 बनाए थे, ऑस्ट्रेलिया को 451 पर भी ऑल आउट किया था और 204 भी बनाए थे ऑस्ट्रेलिया ने, ठीक है। वो ऐसा था, पहली इनिंग ऑस्ट्रेलिया की थी, दूसरी इनिंग यहाँ से इंडिया की थी और तीसरी इनिंग ऑस्ट्रेलिया की थी, चौथी आई नहीं। जडेजा ने चौवन रन साथ में पाँच विकेट और दूसरी पारी में इन्होंने भाई चार विकेट निकाले। कुल मिलाकर उस मैच में नौ विकेट थे जडेजा के नाम, 54 रन। अश्विन का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा नहीं रहा था, अश्विन ने एक पारी में एक विकेट लिया, दूसरी पारी में भी सिर्फ एक ही विकेट रहा था। अब आते हैं 2019 वाले मैच पे, जो कि हुआ था नाइनटीन ऑफ अक्टूबर को। इंडिया ने 457 बनाए, साउथ अफ्रीका रिप्लाई में 162 पर ऑल आउट हो गई और फिर फॉलो ऑन मिला और 133 पर ही ऑल आउट हो गया। रोहित शर्मा एक ही पारी में क्योंकि बैटिंग थी तो भाई डबल सेंचुरी उस पारी में आई थी। जडेजा की तरफ से देखो सेम सिनेरियो रहा जडेजा का, आते ही वह पचास मारा, साथ में दो विकेट और दूसरी पारी में इन्होंने एक विकेट निकाला। एंड अश्विन की तरफ से वापस परफॉर्मेंस डाउन रहा अश्विन का इस ग्राउंड पर, जीरो विकेट और एक विकेट के साथ में। तो ग्रैंड लीग टीम्स में आई थिंक आप यहाँ से ड्रॉप करके चल सकते हो अश्विन को और जडेजा एज अ सीवीसी के लिए। हेड टू हेड मैचेस 134 हो चुके हैं, 33 इंडिया, इक्यावन जीते इंग्लैंड ने, 50 मैचेस हुए हैं यहाँ से ड्रॉ। बाकी रन्स की बात की जाए तो रूट ऑब्वियसली सबसे ऊपर है 56 के एवरेज के साथ में। बेयरस्टो भी 38 मैच में 1125 है, बट दोनों का जो फॉर्म है वो उतना अच्छा नहीं है अभी के लिए। अश्विन के भी नाम रन्स भाई यहाँ से हो चुके हैं 1085, जडेजा 30 मैच में हज़ार रन्स के साथ में। रोहित शर्मा तेईस में सॉरी तीस मैच नहीं तीस इनिंग में, रोहित शर्मा तेईस इनिंग में नाइन एटी सेवन रन है। बेन स्टोक्स के नाम छत्तीस मैच में सॉरी छत्तीस इनिंग में नाइन सिक्सटी थ्री और ओली पॉप के नाम इक्कीस इनिंग में फाइव एटी फाइव रन यहाँ से जो है वो रहते हैं। तो हेड टू हेड में ठीक है परफॉर्मेंस सबका, ज़्यादातर तो आपको दो तो बॉलर्स ही देखने को मिल जाते हैं।
अब आते हैं बॉलिंग सेक्शन, तो एंडरसन सबसे ऊपर है, 70 इनिंग में भाई 145 विकेट इसने इंडिया के अगेंस्ट में निकाल रखे हैं। आर अश्विन के नाम भी 41 इनिंग में 99 विकेट्स है, बुमराह 24 इनिंग में अट्ठावन, बाकी खेलेगा नहीं। जडेजा के नाम 33 इनिंग में भाई 63 विकेट्स आते निकल कर, स्टोक्स 27 इनिंग उनतालीस विकेट है और अक्षर पटेल के नाम है 10 इनिंग में 32 और बाकी सिराज है 17 इनिंग में 25 विकेट के साथ में। तो परफॉर्मेंस सारे बॉलर्स का कहीं ना कहीं बोल के चल सकते हो कि अच्छा है। एक न्यूज़ ये निकल कर आई थी, बस र्यूमर है, कंफर्म न्यूज़ बिल्कुल भी नहीं है, कि बेन स्टोक्स आपको शायद चौथे टेस्ट मैच में बॉलिंग करता हुआ नज़र आ सकता है, ठीक है, एक एक्स्ट्रा बॉलर के तौर पर। बट I don't think भाई वो करने वाला है, वो थोड़ा अपना लंबा टेस्ट करियर के चक्कर में बॉलिंग नहीं डाल रहा अभी के लिए। अगर डाल भी देता है तो I don't think उतना इफेक्टिव होगा। बाकी ओली पोप है, अश्विन पांच बार आउट कर चुका है पोप को। उसके अलावा यहाँ से जॉनी बेयरस्टो है, चार बार सिराज और तीन बार अक्षर पटेल ने आउट किया है। बेन स्टोक्स को अश्विन ने पांच बार आउट किया, दो बार अक्षर पटेल ने। मेरे को मत ये मत बोलना कि नौ बार आउट किया, दस बार किया, सात बार किया है अश्विन ने। ये जो डाटा है ये पिछले पाँच साल का है, ठीक है, पिछले पाँच साल में कितनी बार आउट किया। जो रूट अगेंस्ट अश्विन तीन बार आउट हुआ है, अक्षर पटेल के तीन बार, जैक क्रोले को चार बार अक्षर पटेल ने आउट किया है और चार बार यहाँ से अश्विन ने आउट किया है 97 बॉल में। बेन फोक्स तो भाई अक्षर पटेल को पांच बार विकेट दे चुका है वो तो। यहाँ पर रोहित शर्मा है जो कि ओली रॉबिन्सन के अगेंस्ट में तीन बार, एंडरसन को तो उतने विकेट यहाँ से रोहित शर्मा ने नहीं दिए, बट हाँ ओली रॉबिन्सन के जरूर में तीन बार आउट हो चुका है। गिल अगेंस्ट एंडरसन पांच बार विकेट गंवाई है, वो भी सिर्फ 122 बॉल में, जो कि टेस्ट मैच के हिसाब से थोड़ा ज़्यादा है। और हार्टले के अगेंस्ट में दो बार आउट हुआ है, पाटीदार अगेंस्ट हार्टले दोनों बार इसी को विकेट दिया इसने भी। एंड वहीं पर के एस भरत अगेंस्ट रेहान अहमद और जायसवाल जो है वो पता ही है, अगर आपको रिकॉर्ड याद होगा ये वाला क्या था <laughs> तीसरे टेस्ट मैच से पहले 75 बॉल और यहाँ से 20 रन। <laughs> नेक्स्ट भाई यहाँ से 30 बॉल खेली है और 55 रन बना दिए पिछले टेस्ट मैच में जायसवाल ने अगेंस्ट जेम्स एंडरसन। वहीं पर अगर टीम की बात करें तो टीम में हमने रखा है भाई जब जॉनी बेयरस्टो को ऑब्वियसली विकेट कीपर में, बैटर सेक्शन में मेरे पास में जायसवाल है, सरफराज है, रोहित शर्मा है। गिल के ऊपर रिस्क लिया, गिल लेना हो तो ऑब्वियसली सरफराज की जगह पर ले सकते हो। बाकी ओली पोप हो गया, रूट हो गया, अश्विन है, जडेजा, कुलदीप यादव, हार्टले और फिर यहाँ से है शोएब बशीर। कुलदीप की जगह पर मोहम्मद सिराज लेने का एक अच्छा ऑप्शन बनता तो है, बट I think spinners वापस रूल करेंगे इस मैच को, तो कुलदीप यादव है। कैप्टन क्या मैंने जायसवाल को एंड वाइस कैप्टन मैंने यहाँ से किया जडेजा को। बाकी अगर ज़्यादा सेफ जाना हो तो captain Jadeja, vice captain Jaiswal भी अच्छी चॉइस यहाँ से रहता है। तो ये हो जाती है अभी के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है तो फटाफट से कर लो। बाकी ऑल द बेस्ट आपको इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द। और हाँ, डब्ल्यू पी एल की वीडियो आने वाली है तकरीबन दस या ग्यारह बजे, तो उस टाइम पे एक्टिव रहना, ठीक है, Telegram Channel पर, क्योंकि गिव अवे भी होगा उसमें तो वो भी मिल जाएगा। और हाँ, इस वीडियो का क्या गिव अवे वो ये है, क्योंकि देखो पाँच दिन वेट करना पड़ता है अगर मैं कोई क्वेश्चन पूछूंगा उसका आखिर तक जवाब आने में, तो गिव अवे ये है कि दो रैंडम कमेंट को जो है इस वीडियो से मिलने वाला है गिव अवे, ठीक है। दो रैंडम कमेंट, बट ध्यान रखना आपके कमेंट में TEAMS4WIN वर्ड जो है यूज़ होना चाहिए, हैशटैग मत लगाना, हैशटैग TEAMS4WIN, बस TEAMS4WIN वर्ड ज़रूर यूज़ करना। आ, तो वो रैंडम कमेंट में से मैं दो सेलेक्ट करूँगा एंड वो रहेंगे विनर, ठीक है। बाकी चलो मिलते हैं आपको नेक्स्ट मैच में बहुत ही ज़्यादा जल्द।